लाइव है। चलिए गुड मॉर्निंग आप सभी को, कैसे हैं आप लोग? ठीक है सब लोग? चलिए ओके ओके, गुड मॉर्निंग आपको भी, गुड मॉर्निंग आपको भी, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। चलिए ध्यान से देखिए, अब करें क्लास स्टार्ट करें, बताइए, ठीक है करें स्टार्ट करें। चलिए तो हम लोग क्या पढ़ रहे थे कि एक क्लास क्या बोल रहे थे आपको कि हम कराएंगे क्या प्रीवियस ईयर, और एक क्लास हम अभी आपका बेसिक चला रहे थे, ठीक है। और बेसिक चलने के बाद हम एमएस ऑफिस करेंगे, हम आपको पहले ही से बता रखे हैं, ठीक है। तो आज बेसिक में अपना क्या टॉपिक है, सिलेबस में लिखा हुआ है क्या, सॉफ्टवेयर, ठीक है, जिसमें हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर भी है और कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी है, ठीक है। तो दोनों को हम लोग पढ़ेंगे और बहुत आराम से पढ़ेंगे ताकि सब कुछ समझ में क्लास में ही आ जाए। जनरली बहुत डीप में आपका क्वेश्चन नहीं जाता है कंप्यूटर साइंस के जैसे, आपका क्वेश्चन जनरली उसका नाम याद रहना चाहिए और थोड़ा बहुत उसका वर्किंग याद रहना चाहिए जो इम्पोर्टेंट है उसका, नहीं तो नाम आपको याद रहना चाहिए कि कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है, कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है और कौन सा आपका यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो हम सबके बारे में आपको बेसिक भी बताएंगे और पूरा कंटेंट है इसमें, इससे ज़्यादा कहीं पे आने की कोई संभावना नहीं है, ठीक है। तो चलिए इसमें हम वो भी आपको बताते चलेंगे। Sir board PD, sir PDF board वाला नहीं, पीडीएफ आपको रिवीजन के लिए बोर्ड वाला मिलेगा। अगर आपको नोट बनाना है तो नोट बना सकते हैं, ठीक है। नोट बनाना है तो आप नोट बना सकते हैं, जैसे जैसे हम बताते हैं। रिवीजन के लिए आपको बोर्ड पीडीएफ मिलेगा my dear, ठीक है। चलिए थोड़ा यूट्यूब वाला को इधर करिए ना, कनेक्टिंग लोग नहीं दिखाई दे रहा है, इधर करिए थोड़ा सा। हाँ यस, ठीक है, ओके रहने दीजिए। चलिए तो अब हम स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहली बात क्या है कि सॉफ्टवेयर क्या होता है। ये जो सॉफ्टवेयर लिखा हुआ है ये सॉफ्टवेयर क्या होता है, तो सॉफ्टवेयर एक ऐसा, सर हिंदी टाइपिंग पर कुछ बोलते ही है, वो हम फिर से प्रीवियस ईयर वाले में कर लेंगे उसको। हम आपको जो भी टाइपिंग उपिंग है ना उसके बारे में हम क्लास के लास्ट में बात करेंगे my dear, अभी पढ़ लीजिए आप, ठीक है। पहले क्लास कर लेते फिर टाइपिंग के बारे में बात करेंगे, ठीक है। चलिए देखिए, तो सबसे पहले बात ये सॉफ्टवेयर क्या है। सॉफ्टवेयर एक ऐसा चीज होता है जिसको हम टच नहीं कर सकते, मतलब जो हमारा हार्डवेयर है, और एक तो हार्डवेयर है और दूसरा हम यूजर है, तो हार्डवेयर और यूजर के बीच में एक इंटरफेस होता है जिसके वजह से हम उस हार्डवेयर जो हमारा कंप्यूटर है उसको चला पाते हैं उस सॉफ्टवेयर के होने के वजह से।
अगर कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर नहीं है, इसके मतलब वो एक डब्बा हो जाएगा। समझ गए बातों को? तो उस हार्डवेयर मतलब जो आपका डब्बा है कंप्यूटर, उस हार्डवेयर और हम जो यूजर है इसके बीच में जो इंटरफेस है, यानी कि जो कनेक्टिविटी एस्टेब्लिश करता है, यानी कि जो रिलेशन देता है, यही क्या आपका सॉफ्टवेयर है। मतलब सॉफ्टवेयर को हम टच नहीं कर सकते हैं, लेकिन इसके बिना हमारा सिस्टम काम भी नहीं कर सकता है। समझ गए बातों को? चलिए अब हम थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे आपको पूरा डिटेल समझाएंगे। देखिए सबसे पहले बात यहाँ पे क्या है, हम सॉफ्टवेयर आपको क्या बताए हैं कि जो भी कुछ सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर, ठीक है, सॉफ्टवेयर क्या होता है कि एक तो यूजर होता है, कौन होता है, एक तो आपका यूजर होता है, यूजर होता है, मान लीजिए कि ये है आपका यूजर, समझ गए बातों को, ये यूजर है जो कंप्यूटर को यूज कर रहा है। दूसरी बात क्या है कि एक आपका हार्डवेयर है, कहीं पे भी मान लीजिए कि ये आपका कंप्यूटर है और इसमें अगर मान लीजिए कि आप सॉफ्टवेयर नहीं डाले हुए हैं तो ये कोई डब्बा है, ठीक है, तो ये क्या मान लीजिए इसको आप हार्डवेयर मान लीजिए, हार्डवेयर मान लीजिए। और इसको बीच में, इस दोनों को कंप्यूटर के चलाने के लिए इसमें सॉफ्टवेयर होना चाहिए, तो इसके मतलब एक कनेक्टिविटी दे रहा है, इंटरफेस दे रहा है इस दोनों के बीच में। तो इस दोनों के बीच में जो आपका इंटरफेस होता है, इंटर जो फेस होता है, यही आपका क्या होता है, तो सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर होता है। ये अलग अलग सॉफ्टवेयर होता है। अभी हम आगे सब कुछ आपको बताएंगे, आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, ठीक है। जितना बताते हैं उतना आपको ध्यान से सुनते चलना है। पीडीएफ हम आपको रिवीजन के लिए देंगे। पहला पॉइंट क्या लिखा है कि प्रोग्राम क्या है। तो प्रोग्राम क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए कि आपसे हमको कोई काम करवाना है, तो हम आपको सबसे पहले उस काम का पूरा इंस्ट्रक्शन बता देंगे कि आप आइए हमारे साथ जुड़िए, ये काम आपको करना है, ऐसे ऐसे करना है, इसी टाइम में ये चीजें करके देना है। कंप्यूटर वीडियो चाहिए, टाइपिंग किया हो, यही मिलेगा आपको, ठीक है। आपको हैंड रिटन नोट बनाना जैसे जैसे हम बताएंगे ये चीजें आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे अभी क्लास करिए पहले ध्यान से, ठीक है। चलिए सीखने पर फोकस करिए, विशेष बात पे फोकस नहीं करिए। तो ध्यान से सुनिए, हम आपको क्या बोले कि आपको क्या करना है कि अगर हम कोई काम देते हैं तो हम आपको क्या देंगे, इंस्ट्रक्शन देंगे, और आपको क्या करना है जैसे जैसे हम बताएंगे वैसे वैसे आपको करना है। तो उसी तरह से कंप्यूटर से अगर हमको कोई काम करवाना है तो हम उसको एक इंस्ट्रक्शन देंगे ना, तो इंस्ट्रक्शन देंगे, जतर ततर इंस्ट्रक्शन रख देंगे तो वो काम नहीं करेगा। मतलब एगो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो होगा।
उसी को क्या बोलते हैं, प्रोग्राम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन। मान लीजिए कि ए से लेकर के, आप ऐसे समझिए, ए से लेकर के जेड तक वर्ड है, और जब इसको हमको मीनिंगफुल लिखना है तो उसका एगो सीक्वेंस होगा कि कौन लेटर के बाद कौन आएगा। जैसे कि रोज ही लिखना है तो एक लेटर के बाद दूसरा लेटर आया तो उसका सीक्वेंस है ना। अगर उसी में मान लीजिए कि रोज के स्पेलिंग को इधर उधर करके पूरा छीट देंगे तो वो बनेगा रोज क्या, नहीं बनेगा। समझ गए बातों को। तो उसी तरह से आपका एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है, यानी कि set of instruction, instructions is called, called program. Program मतलब एगो पूरे इंस्ट्रक्शन के सेट को क्या बोल रहे हैं, प्रोग्राम बोल रहे हैं, जो उसके लिए सजाया गया है कि अगर इस फॉर्मेट में चीजें होगा तो एगो कंप्लीट प्रोग्राम बन जाएगा और कंप्यूटर इसके ऊपर काम करेगा। जैसे कि जो काम हमसे यानी कि हमको कंप्यूटर से करवाना है उसके रिगार्डिंग हम उसको पूरा का पूरा इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं। समझ गए बातों को। तो इतना आपको यहाँ से याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, जैसे कि हम आपको हिंदी में समझने के लिए उदाहरण लिख दिए। उदाहरण के तौर पर अगर आपको किसी से कोई काम करवाना है तब उसे आपको इंस्ट्रक्शन देना पड़ता है। आप इंस्ट्रक्शन देते हैं ना कि आपको ऐसे ऐसे काम करना है। उसी तरह कंप्यूटर या फिर मशीन को भी आप किसी काम को करने के लिए क्या देते हैं, इंस्ट्रक्शन देते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, प्रोग्राम बोलते हैं। अब ये सिर्फ इंस्ट्रक्शन नहीं, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन। यहाँ लिख लीजिए कि ये आपका सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है। इंस्ट्रक्शन का मतलब क्या हो गया, इंस्ट्रक्शन हम इधर उधर भी रख सकते हैं, लेकिन जब तक उसका एगो पूरा सेट नहीं बनेगा तब तक वो प्रोग्राम नहीं कहलाएगा। समझ गए बातों को। चलिए आगे देखिए, कब कब क्लास होता है। क्लास आपका डेली इसी टाइम पे होता है, आठ बजे से ही होता है, ठीक है, आठ बजे से होता है, हाँ आठ बजे से होता है। चलिए अब आगे यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, तो आप प्रोग्राम समझ गए क्या होता है। एगो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन आपका होता है कंप्यूटर के अंदर, जो कंप्यूटर हमें वर्क करके देता है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए अगला देखिए, आपका प्रोग्रामर क्या होता है, तो जो प्रोग्राम को बनाता है वही क्या है, प्रोग्रामर है। जो प्रोग्राम को बनाता है, जो उस सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को बना रहा है वो क्या है, प्रोग्रामर है। मतलब इसके मतलब क्या होगा, उसके पास कंप्यूटर का विशेष ज्ञान होगा तभी ना वो प्रोग्राम बना पाएगा। तो मतलब यह कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का विशेषज्ञ होता है, मतलब इसको पूरा जानकारी होता है कि कौन सा हम कोडिंग करेंगे, कैसे प्रोग्राम बनाएंगे तो कैसे रन करेगा, कैसे हमें इफिशियंट वर्क करके देगा। समझ गए बातों को।
जो अन्य किसी निर्धारित कार्य को पूरा करने के लिए, आइए, निर्धारित कार्य को पूरा करने के लिए टेस्टिंग करता है और फिर उसमें से बग को ढूंढता है। देखिए अगर आपको कोई काम करवाना है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, उसका टेस्टिंग करेंगे, ठीक है। जब मान लीजिए कि आप बना लिए तो उसका टेस्टिंग करेंगे, फिर उसमें बग को ढूंढेंगे, फिर उसको रन करके देखेंगे, जब वो चल जाएगा इसके मतलब अब वो सक्सेसफुल हो गया, तो उससे हम अब क्या करेंगे, नेक्स्ट काम लेंगे। अब इसको बग को ढूंढने के लिए आगे हम रनिंग जो कंपाइलर है, इंटरप्रेटर है, असेंबलर है, उस सबको पढ़ेंगे, लेकिन अभी आप यहाँ पे इतना समझिए, ठीक है। यानी कि इसकी जांच कर उसमें क्या करते हैं, सुधार कर देते हैं। अगर कोई भी तरह का उसमें एरर है, बग है, तो उसको हम क्या करते हैं, सुधार कर देते हैं। किसका काम होता है, प्रोग्रामर का काम होता है, वो टूल का यूज करके करता है, ठीक है। अगला देखिए, अगला अब यहाँ बोर्ड पे जो स्लाइड लिखा गया ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें से आपको बहुत कुछ आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। PDF previous year all question आपको जैसे जैसे हम करा रहे हैं वैसे वैसे बोर्ड पीडीएफ हम आपको देते जाएंगे, ठीक है। बग क्या है, देखिए एक एरर होता है, जैसे कि मान लीजिए कि बग क्या होता है ना कि आप कोई भी चीज में अगर कोई गलती है ना तो उस गलती को प्रोग्राम में क्या बोलते हैं, बग बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, बग बोलते हैं। अगर आप लोग इतना क्वेश्चन करते रहेंगे तो फिर हम पढ़ाएंगे क्या। अभी हमको पढ़ाने दीजिए, हम लास्ट में आपको पांच मिनट का टाइम देंगे, उसमें क्वेश्चन करिएगा ना, इतना बार बार क्वेश्चन करिएगा तो हम कैसे पढ़ाएंगे, आप ही बताइए। तो क्वेश्चन थोड़ा कम करिए। चलिए चलिए आप थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए, ठीक है, सब कुछ समझ में आएगा, लेकिन आप इतना ज्यादा कमेंट करके क्वेश्चन पूछिएगा तो फिर कैसे होगा। जैसे कि जो इरिलीवेंट क्वेश्चन है ना उसको आप क्लास के लास्ट में पूछिएगा, ठीक है। पीडीएफ मिलेगा आपको, कहाँ पे मिलेगा, तो स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन में मिलेगा, ठीक है। अब हमको आगे बढ़ने दीजिए थोड़ा, ठीक है। चलिए ये पीडीएफ बनाकर कहीं तो दे रहे हैं, कैसे दे रहे हैं पीडीएफ, ये आपको पीडीएफ रिवीजन के लिए मिलेगा सब कुछ। आपको नोट बनाना है तो नोट बना सकते हैं मेरे साथ, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला आपका क्या है, टाइप्स ऑफ आपका सॉफ्टवेयर है। क्या है आपका टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर है। देखिए क्या है आपका टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर में, तो एगो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है। कौन है, सिस्टम सॉफ्टवेयर। आजकल समस्या क्या हो गया है ना कि बच्चों को रिजल्ट से मतलब नहीं है, समझने से भी मतलब नहीं है। पीडीएफ कैसे दीजिएगा हमको ये खाली बता दीजिए। तो भाई क्लास में आए हो, इतने अच्छे से समझा रहे, समझ के जाओ ना यहाँ पे लेकर के, ताकि एग्जाम में यूज करोगे। खाली PDF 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 PDF, अरे पीडीएफ लेके क्या करोगे मेरे भाई, दे तो रहे हैं सब कुछ, समझ के जाओ तब रिजल्ट कन्वर्ट होगा। पीडीएफ मोबाइल में ही रह जाता है और फोटो निकाल करके टेबल पे ही रह जाता है, यही सच्चाई है, ठीक है। और इसी पीडीएफ के चक्कर में बहुत लोगों का रिजल्ट खराब हो रहा है।
थोड़ा सा कलम चलाया करिए कि क्या बोल रहे हैं, उसको सीखिए, सीखने पर फोकस करिए। देखिए क्या आपका टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर, हमारे पास क्या है, एक तो सिस्टम सॉफ्टवेयर है, दूसरा क्या है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, और तीसरा क्या आपका यूटिलिटी आपका सॉफ्टवेयर है। क्या आपका यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, ठीक है। चलिए अब सिस्टम सॉफ्टवेयर में क्या क्या आता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में क्या आता है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में क्या आता है, इस बातों पे हमें फोकस करना है और इसका नाम भी हमें याद रखना है, ठीक है। अब सिस्टम सॉफ्टवेयर एक ऐसा चीज है, इसके बिना सिस्टम चल ही नहीं सकता है। जब तक हम कंप्यूटर के अंदर सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं डालेंगे तब तक वो कंप्यूटर एक डब्बा के समान है, समझ गए। मतलब यही जो हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर है, जो हार्डवेयर और यूजर के बीच में एक इंटरफेस बनता है। क्या बनता है? इंटरफेस बनता है। समझ गए बातों को। चलिए आगे देखिए, तो ये सिस्टम सॉफ्टवेयर आपका क्या होता है, तो ये आपका एक तो हो गया ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, जिसके माध्यम से हम कंप्यूटर को ऑपरेट करते हैं, और दूसरा आपका डिवाइस ड्राइवर हो गया। ये समझिए थोड़ा डिवाइस ड्राइवर क्या होता है। जैसे आप ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं ना, उसी तरह से ये कई बार डिवाइस ड्राइवर ऑटोमेटेड उसमें इंस्टॉल हो जाता है, और कई बार जब आप कोई पेरिफेरल डिवाइस लेते हैं अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए, तो उस पेरिफेरल डिवाइस का या तो कोई आपको सीडी बना के देता है या फिर उसके वेबसाइट पे उसका ड्राइवर बता देता है, यहाँ से आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लेते हैं। जैसे कि बात समझिए, आपके पास कंप्यूटर है और एगो आप प्रिंटर खरीद के लाए, आप इसको कनेक्ट करिएगा कंप्यूटर से, आप बोलिए कि हम प्रिंट देंगे तो प्रिंट हमारा निकल जाना चाहिए, लेकिन जब आप उसको कंप्यूटर से कनेक्ट करिएगा प्रिंटर को वायर के माध्यम से, ठीक है, तो क्या होगा ना कि इस कंप्यूटर को पते नहीं चलेगा उसके बारे में सब इंस्ट्रक्शन। तो उसी लिए आपका इसमें एक ड्राइवर होता है जो इस कंप्यूटर को उसके इंस्ट्रक्शन को समझाता है कि ये कैसे, उसमें क्या फंक्शन है, क्या उसका स्टोरेज है, कैसे हम उसमें ये चीजों को दे सकते हैं। तो दोनों के बीच में एज ए मानिए कि एगो कनेक्टिविटी का काम करता है। ड्राइवर के मतलब है क्या होता है, चलाना। तो इस दोनों के बीच में एगो कोरिलेशन पैदा करता है। समझ गए बातों को। तो क्या होता है आपका डिवाइस ड्राइवर होता है, ठीक है। चलिए चलिए आगे देखिए, आगे आपका क्या है, तो इसका नाम आपको याद रखना है। क्या क्या नाम याद रखना है, तो आपका विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, और विंडो में अभी हम सब बताएंगे, ठीक है, कि वन पॉइंट आपका जीरो क्या है, अलेवन तक क्या है आपका। इसमें एक क्वेश्चन आया था आपका क्या कि कौन सा ऐसा विंडो है जिसमें इंटरनेट का कनेक्टिविटी नहीं था, तो वो थ्री पॉइंट जीरो था, ठीक है, मतलब थ्री पॉइंट जीरो था या थ्री पॉइंट वन उसका आगे वाला वर्जन, ठीक है। आपका मैक ओएस हो गया, ये क्या है आपका, ये सब आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, और ये आपका जनरली कहाँ काम करता है, तो एप्पल में।
एप्पल में, ठीक है। और ये आपका लाइनक्स हो गया, इसका आगे कई सारा अभी वर्जन भी है, अबंतु हो गया, उसके बाद आपका एंड्रॉयड हो गया, तो ये सब आपका क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। और आगे आपका क्या है, डिवाइस ड्राइवर, जैसे कि आपका ऑडियो ड्राइवर हो गया, ग्राफिक ड्राइवर हो गया, मदरबोर्ड ड्राइवर हो गया, तो ये सब आपका इंपॉर्टेंट क्या है, तो ड्राइवर है। समझ गए बातों को। चलिए आगे आइए। आगे आपका क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बिना कंप्यूटर चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको हम अपने डिजायर वर्क के लिए रखते हैं। जैसे कि अगर हमको कोई स्पेसिफिक काम करना है तो हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का यूज करते हैं। किस लिए? स्पेसिफिक काम करने के लिए, यानी कि स्पेसिफिक, स्पेसिफिक काम के लिए, काम के लिए, लिए किसका प्रयोग करते हैं? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का यूज करते हैं। किस लिए? स्पेसिफिक काम को करने के लिए, स्पेसिफिक काम को करने के लिए। बेसिक है तब तक चल रहा है, ठीक है, बहुत जल्दी मतलब क्वेश्चन क्वेश्चन यूट्यूब पे जाएगा, ठीक है, और उसके बाद जो है आपका इधर सेपरेट हो जाएगा बहुत जल्दी, ठीक है। देखिए स्पेसिफिक काम के लिए जो है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, जैसे कि मान लीजिए हमको फोटोशॉप में कुछ करना है तो हम फोटोशॉप का यूज करेंगे। अब कंप्यूटर में अगर फोटोशॉप नहीं भी रहेगा तभी भी कंप्यूटर चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। तो इसके बिना कंप्यूटर चल सकता है, लेकिन इसके बिना कंप्यूटर नहीं चल सकता है। मैं यहाँ लिख देता हूँ, लीजिए, यानी कि इसके बिना बिना कंप्यूटर नहीं चल सकता। समझ गए बातों को? जब यही नहीं रहेगा तो कंप्यूटर को कैसे ऑपरेट करेंगे? समझ गए बातों को? और इसके बिना चल सकता है, आप अपना कोई स्पेसिफिक काम करने के लिए आप रखते हैं, ठीक है। चलिए, जैसे कि आपका क्या हो गया, फोटोशॉप हो गया, गूगल क्रोम हो गया, यहाँ पे फिर से फोटोशॉप दे, जैसे कि एमएस ऑफिस हो गया जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और हम लोग को डीपली पूरा पढ़ना भी है, ठीक है। तो एमएस ऑफिस देखिए, जो आपका ये एमएस ऑफिस है ना, इसमें ऑफिस बोल दिया तो इसके अंदर एक मतलब क्या, वो तीनों चीजें क्या हो गया आपका, इंक्लूड हो गया। वो तीनों चीज क्या हो सकता है, तो सबसे पहले आपका एमएस वर्ड, वर्ड हो गया, दूसरा आपका क्या हो जाएगा, तो आपका एमएस एक्सेल हो जाएगा, और और क्या हो जाएगा आपका एमएस आपका पावर पॉइंट हो जाएगा, एमएस पावर पॉइंट, पावर पॉइंट हो जाएगा, पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब चीजें क्या है, हमारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। जैसे कि हमको कोई भी एडिटिंग का काम करना है, कोई वर्ड टाइप करना है, क्वेश्चन टाइप करना है, तो हम किसका, वर्ड का प्रयोग करेंगे। हमें कोई रिजल्ट बनाना है, कोई इंडेक्स बनाना है, कोई सैलरी बनाना है, कुछ और चार्ट बनाना है, कोई फार्मूला लिखना है, मैथमेटिकल कैलकुलेशन करना है, तब किसका, एम एस एक्सेल का प्रयोग करेंगे। समझ गए बातों को। उसी तरह से अगर हमको कोई स्लाइड बनाना है, कुछ इमेज लगा करके अलग सा चीज दिखाना है, तो हम पावर पॉइंट का यूज करेंगे। समझ गए बातों को। अगला देखिए, अगला आपका यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। यूटिलिटी का मतलब समझिए, देखिए जैसे कि इसके वजह से चीजें अच्छा से वर्क करेगा, फास्टर तरीके से वर्क करेगा, मतलब इफिशियंट वर्क करेगा। ऐसा समझिए, इफिशियंट वर्क करेगा। जैसे ऐसे मान लीजिए आप एगो खुद पढ़ते, एगो गाइड के माध्यम से पढ़ रहे हैं, तो जब गाइड के माध्यम से पढ़ते हैं तो आप उचित डायरेक्शन में जाते हैं, आप इफिशियंट काम करते हैं, आप उसी चीज के ऊपर फोकस करते हैं जिसके ऊपर करना चाहिए। समझ गए बातों को। तो इन सब चीजों के लिए क्या होता है, इन सब चीजों को करने से आपका वर्क इफिशियंट हो जाता है, मतलब आप उसमें क्या लाते हैं, इजाफा लाते हैं, मतलब तेजी में काम करने लगते हैं, आपका स्पीड अप बढ़ जाता है। तो उसी तरह से यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के वजह से कंप्यूटर हमारा स्पीड, टाइपिंग में नॉलेज देंगे कंप्यूटर के अथी क्लास के लास्ट में, अभी मत पूछिए मेरे भाई, ठीक है। चलिए देखिए अगला देखिए, तो आपका यूटिलिटी के वजह से क्या हो जाएगा, कंप्यूटर हमारा अच्छा से रन करने लगेगा, मतलब इफिशियंट वर्क करने लगेगा, मतलब इसके वजह से कंप्यूटर, कंप्यूटर अच्छा से वर्क करने लगेगा लगेगा। समझ गया बातों को। जैसे कि आपका डिस्क डिफ्रेगमेंटर है, ठीक है, उसके बाद आपका सिस्टम प्रोफाइलर है, वायरस स्कैनर है। इसका क्या काम होता है कि जैसे कि जो भी वायरस है उसको स्कैन कर देना, मतलब उसको बाहर कर देना, एंट्री नहीं करने देना सिस्टम में। एंटीवायरस है तो एंटीवायरस का काम क्या होता है कि जो वायरस है उसको इंटर नहीं करने देगा तो सिस्टम इफिशियंट वर्क करेगा। वायरस चल जाएगा सिस्टम में तो सिस्टम को डैमेज करेगा, उसके बाद उसके सिस्टम को हैक कर सकता है, उसके रैम को तुरंत फुलफिल कर देगा। जैसे कि वायरस का काम क्या होता है, वो सेल्फ मतलब अपने आप में हमेशा जो है क्रिएट होते रहता, मतलब एक से दो, दो से चार होते रहता, उसके बाद से रैम फुल हो जाएगा, फिर वहां पे क्या हो जाएगा कि सिस्टम इफिशियंट काम करना वर्क मतलब बंद कर देगा। तो ये सब आपका एंटीवायरस क्या करता है, उस सब चीजों से बचाता है, ठीक है। डिस्क आपका यहाँ पे चेकर है और डिस्क आपका क्लीनर है, ठीक है। क्लीनर कहने का क्या मतलब है कि जो भी चीजें हमारे पास अनवांटेड है उसको हटा देना या उसको बता देना यूजर को कि ये चीजें अनवांटेड है, आपका मर्जी है तो उसको हटा सकते हैं। यहाँ पे डिस्क डिफ्रेगमेंटर का मतलब क्या है कि जैसे कि मान लीजिए कोई भी चीज है आपके पास, ठीक है।
वो एगो सीक्वेंस वे में आपका नहीं है, रैंडम इधर उधर रखा हुआ है, तो आपको वो चीज़ें ढूंढने में, निकालने में टाइम लगेगा। लेकिन उसी चीज़ को जब आप सीक्वेंस में कर लेते हैं तो उसको प्रोसेस करने में, ढूंढने में आपको टाइम जो है कम लगेगा। समझ गए बातों को? तो उसी प्रोसेसिंग टाइम को जो है कम करने के लिए, चीज़ों को फास्टर करने के लिए हम इसका यूज करते हैं, ठीक है। मतलब एगो सीक्वेंस में सजा लेने के लिए, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अब यहाँ पे जो लिखा है सबका मतलब समझ गए, सबका मतलब समझे ना। सिस्टम सॉफ्टवेयर का मतलब क्या है कि इसके बिना कंप्यूटर नहीं चल सकता है, जिसका नाम आपका ये है। आगे हम विंडो के बारे में भी पूरा बताएंगे, ठीक है। दूसरा बात क्या है आपका, ड्राइवर डिवाइस है, मतलब ये क्या करता है, एगो रिलेशन पैदा करता है, मतलब को रिलेट करता है, या ऐसा मान लीजिए कि उसको चलने में सहायक करता है, ठीक है। अगला आपका क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, मतलब अपने डिजायर के लिए कोई स्पेसिफिक वर्क के लिए हम इसका यूज करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए आगे देखिए, तो क्या है, ये अपने हम डिजायर के लिए इसका यूज करते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं है कि ये होना चाहिए, ये नहीं भी होगा तभी भी यूज होगा। और ऐसा आपको और भी बहुत सारा एप्लीकेशन है, मतलब जितना भी कुछ आप चलाते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर को छोड़ करके जो अपने प्रॉपर काम के लिए यूज करते हैं, वो सब क्या आपका एप्लीकेशन ही सॉफ्टवेयर है आपके कंप्यूटर के अंदर। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आपका एमएस ऑफिस के अंदर ये सब चीजें आ जाएगा, जो सबसे बड़ा आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। यूटिलिटी का काम क्या होता है, कंप्यूटर को अच्छे से वर्क करने के लिए, इफिशियंट वर्क करने के लिए उसको सहारा देता है या मदद करता है, ठीक है। जैसे कि ये सब एग्जाम्पल है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे आपका क्या है, कह रहा है क्या आपका आने की सॉफ्टवेयर। तो सॉफ्टवेयर आप क्या देखिए हैं, देखिए आपका क्या है, सॉफ्टवेयर है, ठीक है। सॉफ्टवेयर में एक तो हो गया आपका सिस्टम और दूसरा आपका एप्लीकेशन, अभी ही आपको बताए हैं हम, ठीक है। और इसी का आपका यहाँ पे एग्जांपल दिया, जैसे कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, ठीक है, डिवाइस ड्राइवर हो गया, अन्य की फर्मवेयर हो गया। ये देखिए ये क्या होता है ना आपका, ये हार्डवेयर प्लस में सॉफ्टवेयर दोनों से मिलकर के बनता है। ये क्या होता है आपका, हार्डवेयर प्लस में सॉफ्टवेयर दोनों से मिलकर के बनता है, दोनों से मिलकर बनता है, मिलकर बनता है। समझ गए बातों को? दोनों से मिलकर कैसे बनता है मैं आपको दिखाता हूं। देखिए भी रिमोट नहीं है क्या?
जैसे कि ये देखिए, ये अभी आपको हार्डवेयर दिख रहा है ऊपर से, ठीक है, लेकिन इसमें सिग्नल जब कंप्लीट होता है, मतलब सर्किट कंप्लीट होता है, तब जाकर के आप किसी भी चीज को चेंज कर पाते हैं। तो वो जो सर्किट कंप्लीट जो हो रहा है, इसका मतलब इसके अंदर सॉफ्टवेयर भी है। समझ गए बातों को? तो दोनों चीजें मिलकर के ये आपका बनता है। अब लैंग्वेज ट्रांसलेटर, ये आपका बड़ा इंपॉर्टेंट है। लैंग्वेज ट्रांसलेटर यहां से क्वेश्चन आया हुआ है, ये हम पूरा आगे अभी आपको डिटेल बताएंगे जो आपका लैंग्वेज ट्रांसलेटर है। ये यूटिलिटी के बारे में हम आपको बता दिए कि ये कंप्यूटर को इफिशियंट वर्क करने में, वायरस कैसे कंप्यूटर में इंटर करता है। जैसे कि आप कोई भी ऐसा एक्टिविटी करते हैं जो आपको नहीं करना चाहिए, आप कोई भी चीज इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि कोई लिंक हो गया, कुछ भी आप क्लिक करते हैं ना, उसके माध्यम से भी वो इंटर कर जाता है। समझ गए बातों को? चलिए आगे देखिए, आगे आपका क्या है, तो यूटिलिटी। देखिए यूटिलिटी क्या होता है, इसके वजह से कंप्यूटर आपका इफिशियंट वर्क करता है। हम वो पढ़ाएंगे, आपको टेंशन नहीं लेना, ठीक है। अभी हम पढ़ाएंगे ये सब, अभी आपको हम थोड़ा थोड़ा दिखा रहे हैं, अभी हम आपको पढ़ाएंगे। देखिए ये आपका क्या है, यूटिलिटी। यूटिलिटी का काम क्या होता है, सिस्टम को इफिशियंट वर्क करने में मदद करना। जैसे कि आपका एंटीवायरस हो गया, जो वायरस को इंटर करने से बचा रहा था, ठीक है। चलिए आगे आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या था, तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है, जिसके वजह से हम क्या कर सकते, कोई भी पार्टिकुलर काम कर सकते। क्या कर सकते हैं, कोई पार्टिकुलर काम कर सकते हैं, और इसका होने और नहीं होने से कंप्यूटर के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन क्या होगा कि आपका स्पेसिफिक काम करना है, उस काम करने के लिए ये होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे वर्ड प्रोसेसर है, डाटाबेस सॉफ्टवेयर है, मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर है, ग्राफिक सॉफ्टवेयर है, वेब ब्राउजर है, तो ये सब आपका क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ये पूछा जाता है। वेब ब्राउजर आपका क्या है, तो ये आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। क्या आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। यहाँ पे साउंड ठीक है, आप अपना चेक कर लीजिए, क्या आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। चलिए आगे देखिए, चलिए अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से देखिए, देखिए आप जुड़ जाइए एप्लीकेशन से, ज्यादा बेस्ट रहेगा, जुड़ जाइए एप्लीकेशन से। देखिए क्या कह रहा है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर, बात को यहाँ पे समझिए, ध्यान से देखिए। कह रहा है कि वह प्रोग्राम जिसके बिना कंप्यूटर चल नहीं सकता, यही तो हम आपको उस समय से बता रहे हैं, जिसके बिना कंप्यूटर चल नहीं सकता, जिसके बिना कंप्यूटर का कोई अस्तित्व नहीं है। कंप्यूटर एक डब्बा के समान हो जाएगा अगर उसमें सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं रहेगा। हम एक एक चीज लिख दिए हैं, आपको समझने में इतना सा भी प्रॉब्लम नहीं होगा, खाली आपको कंसंट्रेट करना है इसके ऊपर, और एक बार पीडीएफ का आपको रिवीजन करना है, सही सब कुछ आपको लिखा हुआ मिलेगा। देखिए अगला आपका क्या है कि ऑपरेटिंग सिस्टम एक तरह का क्या है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो यही जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये एक तरह का क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है, क्योंकि सिस्टम सॉफ्टवेयर के ही तो ये पार्ट था पीछे, देखिए ये आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर के ही पार्ट था, समझ गए, ऑपरेटिंग सिस्टम, समझ गए ना। तो ये दोनों आपका एक ही चीज है जिसे सिस्टम प्रोग्राम के नाम से भी जाना जाता है। इसका उपयोग करके, इसका उपयोग आपके कंप्यूटर मोबाइल को रन करने में होता है, जिसे सिस्टम प्रोग्राम के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। मतलब इसी का पर, इसी का प्रयोग करके हम क्या करते हैं, हमारा सिस्टम जो है वो रन करता है, ठीक है। ये नहीं रहेगा तब तक वो चलेगा ही नहीं, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे है क्या आपका एग्जाम्पल। इसका एग्जाम्पल जो है यही सबसे खास है, पूछा यही जाता है। वर्किंग आपको याद रखना है, साथ साथ आपको एग्जाम्पल भी याद रखना है, समझ गए बातों को। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, तो जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट विंडो हो जाएगा, मैक हो जाएगा, आईओएस हो जाएगा, एंड्रॉयड हो गया, लाइनक्स हो गया। इसका आगे और भी वर्जन है। ये आपका कैसा है, तो फ्री और ओपन वाला है। कैसा है, फ्री और आपका ओपन सोर्स है। हम ओपन सोर्स और क्लोज कौन कौन है वो भी हम आगे आपको बताए हुए हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ से क्या क्या याद रखेंगे, सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है आपका, तो माइक्रोसॉफ्ट विंडो है, मैक है, आईओएस है, एंड्रॉयड है और आपका लाइनक्स है, ठीक है। ये सब आपका क्या है। और यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट विंडो में आपका जो भी होगा, जैसे कि अभी तो 11 चल रहा है ना, मतलब आपका 8 हो जाएगा, 10 हो जाएगा, 11 हो जाएगा, तो ये सब है आपका, ठीक है। तो ये सब क्या है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है। चलिए आगे देखिए, आप ये कहिए कि सर अच्छा से सिलेबस करा दीजिएगा, ये मत बोलिए कि सर कितना जल्दी हो जाएगा, ये बोलिए कि अच्छा से करा दीजिए, ठीक है, हम अच्छा से करा देंगे, ठीक है। देखिए आगे आपका क्या है, यूटिलिटी। कह रहा है कि एक ऐसा कंप्यूटर सिस्टम प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर को एनालाइजेशन, कॉन्फ़िगरेशन, ऑप्टिमाइजेशन तथा मेंटेनेंस करने में मदद करता है। और जो चीजें मेंटेनेंस करने में मदद कर रहा है, इसके मतलब वो इफिशियंट वर्क कराने में भी मदद करेगा, समझ गए बातों को। और ये आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर अधिकतर ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आता है और कुछ आपका अलग से भी इंस्टॉल होता है, जैसे कि आपका डिस्क डिफ्रेगमेंटर हो गया, ठीक है, एंटीवायरस हो गया, हम अलग से अपने कंप्यूटर में डालते हैं, अलग अलग कंपनी का भी आता है, ठीक है। उसके बाद आपका स्क्रीन सेवर हो गया यादी, ये सब आपका क्या है, यूटिलिटी आपका प्रोग्राम है। और भी हम आपको पीछे दिखाए हैं कि ये भी आपका यूटिलिटी पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो इसका नाम भी हमें याद रखना पड़ेगा। नाम याद कैसे रहेगा, तो बार बार रिवीजन करने से ये नाम जो है याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे यहाँ पे कई सारा एग्जाम्पल लिखा गया है, इसमें से कुछ जो है आपका खास है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कुछ खास इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में हम आपको बताते हैं। देखिए जैसे कि आपका यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में आपका जो है एंटीवायरस, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। डिस्क मैनेजमेंट आपका है, ठीक है। मैनेजमेंट का मतलब क्या कि हमें उसके अंदर, सिस्टम के अंदर जो भी फाइल है या जो कुछ भी है हमारा डाटा है, उसको कैसे हम मैनेज रखें ताकि हमें उसे प्रोसेसिंग करने में कम टाइम लग सके, ठीक है। अगला है क्या, डायग्नोस्टिक सॉफ्टवेयर है, मतलब उसको ठीक करने वाला सॉफ्टवेयर। डाटा रिकवरी आपका सॉफ्टवेयर है, ठीक है। कंप्रेशन एंड डीकम्प्रेशन आपका सॉफ्टवेयर है, ठीक है। सॉर्ट एंड आपका मर्ज यूटिलिटी है, और बैकअप यूटिलिटी ये इंपॉर्टेंट है आपका, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। बैकअप वाला टेक्स्ट एडिटर भी है, ठीक है। तो इसमें से आपका सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है आपका एंटीवायरस हो गया, ठीक है। डिस्क आपका मैनेजमेंट वाला हो गया, बैकअप वाला हो गया, ये सब हमारा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये सब यूटिलिटी हमारा सॉफ्टवेयर है। कैसा सॉफ्टवेयर है? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। यूट्यूब पे रेगुलर क्लास चलेगा, लेकिन क्वेश्चन चलेगा, ठीक है। आपको पूरा सिलेबस करने के लिए एप्लीकेशन से आप जुड़ जाइए, आप निश्चिंत हो जाइएगा, पूरा सिलेबस आपको अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। हाँ, एप्लीकेशन पे बहुत जल्दी, मतलब ये सब एप्लीकेशन पे भी जा रहा है, ये आपका बेसिक चल रहा है, ठीक है। और बेसिक चलने के जस्टे बाद आपका क्या हो जाएगा कि वो सबको जितना भी ऑफिस होगा वो सब आपका एप्लीकेशन पे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, हाँ चलिए, उसके बाद जो है यूट्यूब पे आपका मतलब क्वेश्चन आते रहेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और, और भी कुछ क्वेश्चन होगा वो आते रहेगा। चलिए आगे देखिए, आगे आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। देखिए अब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या हो गया, इसके बिना भी कंप्यूटर चल सकता है। ये हम अपने डिजायर के लिए क्या करते हैं, यूज करते हैं। कोई भी पार्टिकुलर काम करना है, जैसे कि हमें अगर कोई डॉक्यूमेंट को पीडीएफ में खोलना है तो पीडीएफ व्यूअर होना चाहिए, ठीक है। अगर हमें कोई वीडियो चलाना है तो वीडियो चलाने वाला ऐप होना चाहिए। अगर हमको वीडियो नहीं चलाना है तो फिर हमारे मोबाइल में उसका कोई यूज नहीं, इसीलिए तो ज़रूरत के हिसाब से इंस्टॉल करते हैं और फिर उसको अनइंस्टॉल कर देते हैं। समझ गए ना बातों को, मतलब अपने पार्टिकुलर वर्क के लिए हम इसका यूज करते हैं my dear, ठीक है। चलिए, इसके मतलब क्या है, यानी कि वह सॉफ्टवेयर जिसके बिना कंप्यूटर क्या हो सकता है, चल सकता है। क्या हो सकता है, कंप्यूटर चल सकता है, कंप्यूटर हमारा बंद नहीं रहेगा, ठीक है। यानी कि सॉफ्टवेयर या मोबाइल ऐप को यानी कि बनाने में जिस प्रोग्राम का उपयोग किया जाता है वही हमारा क्या है, एप्लीकेशन प्रोग्राम है, ठीक है। जैसे कि आप अपने मोबाइल में क्या-क्या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर रखे हैं, तो फेसबुक रखे हैं, व्हाट्सएप रखे हुए हैं, इसी तरह का जैसे कई बैंकिंग का भी सॉफ्टवेयर आप रखें, तो इस तरह के कई सारा आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपके मोबाइल में है। इस टाइप के भी आपके पास देखिए, जैसे कि यूट्यूब हो गया, गूगल क्रोम हो गया, बीएलसी मीडिया हो गया, तो ये सब आपके अंदर क्या है, मोबाइल के अंदर क्या है, तो आपके पास एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। इसको नहीं रखिएगा तभी भी आपका मोबाइल वर्क करेगा, ठीक है। ये आपका जैसे कि देख रहे हैं वर्ड है, ये आपका एक्सेल हो गया, ये पावर पॉइंट हो गया, ये सब जितना भी कुछ देख रहे हैं, जैसे कि आपका गूगल ड्राइव हो गया, पेंट हो गया, ये सब जितना भी जीमेल हो गया, ये सब क्या है आपके पास, तो ये सब के सब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। और आपके मोबाइल में पता नहीं कितने, कई सारे मोबाइल में पचास साठ इतने सारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आप लोग रखे हैं अलग अलग यूज के लिए। तो जब ये वो पूछेगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के नाम, तो थोड़ा सा कॉमन सेंस भी लगाना है कि इससे हम कोई पार्टिकुलर वर्क करते हैं क्या, तो आपको लगा हाँ पार्टिकुलर वर्क करते हैं, तो एक मतलब क्या हो गया आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो गया, ठीक है। और जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है वो आपको ऐसे ही पता चल जाए कि इस पर हम पार्टिकुलर काम नहीं करते, इस ये कंप्यूटर में रहता है और इसके बिना जो है कंप्यूटर नहीं चल सकता। और जब तक अप्ली जब तक सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं रहेगा तब तक उस कंप्यूटर के ऊपर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं चल सकता है। समझ गए बातों को? मतलब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को रन होने के लिए सिस्टम सॉफ्टवेयर का होना मैंडेटरी है। इस बात से आप सहमत है? ठीक है, चलिए आगे बढ़े फिर तो सब कुछ आएगा, टेंशन मत लीजिए, सब कुछ आएगा। चलिए अगला देखिए, अब यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का भी एग्जाम्पल है। अभी हम लास्ट में आपको वो क्विक रिवीजन करवाएंगे ना, आपको सब कुछ एकदम पूरा क्लियर कट हो जाएगा कि कहाँ क्या था, ठीक है। ये क्या है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, क्या है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इसमें आपको कुछ नाम जो है आपको बड़े ईमानदारी के साथ याद रखना पड़ेगा, जैसे कि आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ऑफिस हो गया, ठीक है, वेब आपका ब्राउजर हो गया, वीडियो एडिटिंग जितना भी सॉफ्टवेयर है ना वो सब क्या है आपका, सबके सब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ठीक है। जैसे कि आपका स्क्रीन रिकॉर्डर हो गया, जैसे कि बहुत सारा वीडियो देखते हैं ऐसे बन करके आता है यूट्यूब पे जिसमें फेस नहीं दिखते रहता, वो सब क्या करता है, स्क्रीन को रिकॉर्ड कर रहा है, तो ये सब क्या है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। आपको वीडियो चलाने वाला जितना होता है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जैसे कि आपका वर्ड हो गया, एक्सेल हो गया, पावर पॉइंट हो गया, इसके मतलब आपको क्या पता चल रहा है कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का आज के डेट में एगो अहम भूमिका है कंप्यूटर के अंदर, है ना। क्योंकि जितना भी काम करें हम ये खुद भी बनवा करके कहाँ से लाए हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से। समझ गए बातों को? तो इसका बड़ा ही इंपॉर्टेंट है अभी के लिए कंप्यूटर में। क्या समझा एक बार फिर से करिए, कमेंट करिए, क्या समझा दे फिर से बोलिए, लिखिए, तब तक हम ये बता रहे हैं। गूगल आपका डॉक हो गया, डबल आपका एक्टिव हो गया, ये सब चीज जैसे कि देखिए फोटोशॉप हो शॉप हो गया आपका, इलिस्ट्रेटर हो गया आपका, ठीक है। ये जो भी चीज डिजाइन करने के लिए होता है मैक्सिमम आपका क्या होता है, तो ये सब के सब आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। अब पूछ रहे हैं तो बोलिए नहीं रहे।
हाँ डाला जाएगा, आप देख भी सकते हैं, वहाँ पे चेक करिए ना, सब डाला हुआ, जितना क्लास हो गया वो सबका आपका डाला हुआ। इससे रिवीजन करिए, क्विक रिवीजन होगा और आपको यहाँ पे सेट होगा, यहाँ पे, समझिए बात तो। चलिए अगला देखिए, तो अब इसका नाम आप याद रख लेंगे, क्या क्या नाम याद रखेंगे, माइक्रोसॉफ्ट आपका ऑफिस हो गया, वेब ब्राउजर हो गया, वीडियो एडिटिंग का जितना भी सॉफ्टवेयर आता है वो सब आपका एप्लीकेशन वाला ही है, ठीक है। जो आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाला आता है, वीडियो प्लेयर आता है, वर्ड हो गया, एक्सेल हो गया, पावर पॉइंट हो गया, ये सब क्या आपका एप्लीकेशन ही सॉफ्टवेयर है, ठीक है। चलिए, ये आपका फोटोशॉप में जितना भी आप काम वाम करते हैं सब क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ठीक है। अगला देखिए, चलिए अगला देखिए, अगला आपका क्या है, जैसे कि आप वर्ड प्रोसेसिंग की बात यहाँ पे करते हैं, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर। तो वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में हम क्या कर सकते हैं, तो कोई भी डॉक्यूमेंट को एडिट कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे हम आने की एडिट जो है, आने की एडिट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं कोई भी डॉक्यूमेंट के। दूसरी बात क्या है, यहाँ पे हम कोई क्वेश्चन टाइप कर सकते हैं, कर सकते हैं ना, कोई भी हम क्वेश्चन टाइप कर सकते हैं, क्वेश्चन को आने की टाइप कर सकते हैं, ठीक है। और भी जितना भी कुछ डॉक्यूमेंटेशन का काम है, जितना भी डॉक्यूमेंट का काम है, डॉक्यूमेंट का काम है, डॉक्यूमेंट का काम है वो कर सकते हैं। समझ गए बातों को। तो इन सब कामों को कहाँ पे करते हैं, तो हम वर्ड प्रोसेसिंग में करते हैं, यानी कि एमएस वर्ड में करते हैं। कहाँ पे करते हैं, एमएस वर्ड में, एमएस वर्ड में करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम टाइपिंग भी करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये सब एमएस वर्ड में करते हैं, ठीक है। थोड़ा आप पूछते हैं कुछ तो ठीक से लिख करके पूछे ताकि हम भी पढ़ सकें। सर क्लास एप्लीकेशन और यूट्यूब दोनों पर चलेगा। हाँ अभी दोनों पे चल रहा है, लेकिन ये थोड़े ही दिन में आपका पूरा शिफ्ट हो जाएगा आपका एप्लीकेशन पे, ठीक है। जो आपका जितना भी वर्ड है, एमएस वर्ड है, एमएस एक्सेल है, पावर पॉइंट है, सब हम वहीं पे पढ़ाएंगे, क्योंकि उसमें सब प्रैक्टिकल दिखाना है, ठीक है। तो उतना टाइम नहीं रहेगा कि मतलब इधर भी आपका क्लास चले, ठीक है। तो आपके यूट्यूब पे मतलब क्वेश्चन जाते रहेगा, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो जाते रहेगा। मंडे टू फ्राइडे होता है, मंडे टू फ्राइडे। चलिए अब यहाँ आइए, तो जैसे कि आपका वर्ड परफेक्ट हो गया, सबसे इसमें पूरे में सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वर्ड प्रोसेसिंग के लिए क्या आपका एमएस आपका वर्ड है। बाकी सब भी है, लेकिन सबसे ज्यादा यूज किसका करते हैं, इसी का करते हैं। कोई भी काम करना होता है तो तुरंत आप एमएस वर्ड को खोल लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो एमएस वर्ड हो गया आपका। गूगल डॉक में भी काम कर सकते हैं, एप्पल पेज में भी कर सकते हैं, जोहो राइटर में भी कर सकते हैं, ड्रॉप बॉक्स पेपर में भी कर सकते हैं, यानी कि इसमें भी कर सकते हैं, आपका I work page में भी कर सकते हैं, यानी कि डब्ल्यू ऑफिस में भी कर सकते हैं, ओपन ऑफिस में भी कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो आपका इंपॉर्टेंट है मैक्सिमम काम आप यहीं पे करते हैं, मैक्सिमम वर्क, वर्क आप एम एस वर्ड में करते हैं। तो ये सब एक झलक अगर आपके नज़र से गुजरा हुआ रहेगा ना तो आपको पता चला रहेगा कि ये सब आपका वर्ड प्रोसेसिंग जैसे ही है, ये सब में हम वर्ड प्रोसेसिंग का काम कर सकते हैं, लेकिन मेन क्या है हमारा एम एस वर्ड, ठीक है। इसी तरह से जैसे कि यहाँ पे हम वर्ड प्रोसेसिंग का देखें, उसी तरह से हमारे पास एक्सेल का भी होगा, समझ गए। तो मैक्सिमम काम कहाँ करते हैं, तो एम एस एक्सेल में काम करते हैं। यहाँ पे हम क्या क्या काम कर सकते हैं, ये हमारा क्या है, तो एम एस एक्सेल है, एम एस एक्सेल है। इसमें काम क्या क्या कर सकते हैं सर, तो इसमें हम कोई भी अगर हमको रिजल्ट बनाना है, रिजल्ट्स बनाना है, या कोई इंडेक्स बनाना है जिसमें हमें सैलरी बनाना है, किसी एम्प्लॉय का सैलरी बनाना है, या किसी कंपनी का कोई डाटा स्ट्रक्चर का काम करना है, समझ गए बातों को, तो वो सब कहाँ करेंगे, यहीं पर करेंगे। सैलरी बनाना है या किसी मतलब मान लीजिए कि कोई लेआउट बनाना है या कोई फार्मूला लिखना है या मैथमेटिकल कैलकुलेशन करना है, क्या करना है आपको, मैथ्स का कैलकुलेशन करना है, कैलकुलेशन करना है, समझ गए बातों को। तो ये सब जितना भी रिलेवेंट काम होगा, कोई फार्मूला राइट करना है, क्या करना है, कोई फार्मूला, कोई फार्मूला, फार्मूला लिखना है, कोई फार्मूला लिखना है, ठीक है। ये राइटिंग जो लिखते हैं पढ़ा जाता है घर पे जा करके ना, पढ़ लेते हैं ना सब लोग, ठीक है। नहीं अगर पढ़ने में दिक्कत होगा तो बताइएगा। चलिए आगे देखिए, फिर से चेक करिए, सब डला गया, खाली कल का क्लास का बाकी होगा ना तो सब डला गया, कल का क्लास का आज डला जाएगा। चलिए तो देखिए आपका लोटस स्मार्ट आपका स्वीट हो गया, ठीक है, ओपन ऑफिस हो गया, ठीक है, एप्पल आपका ये नंबर्स हो गया, जोहो शीट हो गया, ठीक है, लिब्रा ऑफिस हो गया, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा, लिब्रा ऑफिस में भी वर्क होता है आपका, ठीक है, अपाचे ओपन ऑफिस में भी आपका होता है। तो यहाँ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या आपका एम एस एक्सेल, मैक्सिमम काम भी यही करते हैं और हमारे सिलेबस में भी यही लिखा हुआ है। ये तो बस हम इसलिए लिख दिए हैं ज्यादा कि एक झलक आप देख लीजिए कि अगर बाई the way question इधर उधर हो तो आपको ये लगे कि हम ये चीजें रिवीजन किए हुए हैं, समझ गए बातों को। लेकिन आपके सिलेबस में ये चीजें लिखा हुआ है तो इस पे तो हम पूरा डिटेल पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, समझ गए बातों को। चलिए आगे आइए, थोड़ा सा आगे देखते हैं। आगे अब उसी तरह से जैसे कि हम स्लाइड बनाते हैं तो पीपीटी का यूज करते हैं ना प्रेजेंटेशन के लिए, तो उसका भी कुछ आपका एग्जाम्पल है यहाँ पे। हालांकि हम प्रेजेंटेशन जो बनाते हैं वो एम एस पावर पॉइंट पे ही मैक्सिमम बनाते हैं, समझ गए, लेकिन और भी चीजें होता है तो ये हमारे सिलेबस में है।
ये हमारे सिलेबस में है, तो इसके बारे में हमें पढ़ना भी है। चार पाँच नंबर का क्वेश्चन जो है सिर्फ यहाँ से आता है एमएस पावर पॉइंट से, तो ये हम पूरा का पूरा प्रैक्टिकली भी पढ़ेंगे और वहाँ पे हम आपको लिखाते भी चलेंगे, ठीक है। अभी ऑफिस में, ठीक है, आगे देखिए राइटिंग, ठीक। आपसे अनुरोध है कि टाइम टेबल अच्छा से, हाँ टाइम टेबल आठ बजे से, लेकिन पाँच सात मिनट लेट हो जाता है कभी कभी स्टार्ट करने में, उसके लिए आप टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। चलिए चलिए, हम आपके रिक्वेस्ट को बिल्कुल अच्छे से समझते हैं, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अगला देखिए, अगला आपका प्रेजेंटेशन ग्राफिक है, ठीक है, ओपन ऑफिस है, गूगल आपका स्लाइड है, एप्पल के नोट है, ठीक है, और आपका ये स्लाइड्स को है। तो आपको ये सबको एक झलक देखना है, ये आपको याद रखना है, ये हमारे सिलेबस का पार्ट है, ये हमें अच्छे से पूरा पढ़ना है, ठीक है। आगे देखते हैं एक बार और क्या है। देखिए आगे आपका डाटा जो आपका बेस है मैनेजमेंट सिस्टम। देखिए डाटा बेस मैनेजमेंट सिस्टम में क्या होता है, हम कंप्यूटर का इस्तेमाल और जो भी हमारे पास स्टोरेज होता है उसका हम इस्तेमाल करते किस लिए, डाटा बेस मैनेजमेंट के लिए। अब डाटा बेस मैनेजमेंट पहले तो सिर्फ ऑफलाइन जनरली होता था, लेकिन अब Online अलग अलग जो है कंपनी अपना सर्विस प्रोवाइड करता है कि आप अपने डाटा को हमारे इस पे ले आकर के स्टोर करिए, पता न कब तक, जब तक आप रखना चाहते तब तक स्टोरेज आप बाय, बाय कर लीजिए वहाँ से। कुछ स्टोरेज की जरूरत है तो वहाँ फ्री में अवेलेबल रहता है, लेकिन जो बड़ा बड़ा कंपनी है या बड़ा बड़ा ऑर्गेनाइजेशन चलाता है उनको तो ज़्यादा स्पेस का ज़रूरत है, तो वो फिर क्या करेंगे कि वहाँ से उनसे स्पेस को क्या करेंगे, परचेज कर लेंगे। जैसे कि अभी आप कोई भी चीज़ जीमेल पर अपना आप स्टोर करते हैं तो आपका फ्री हो जाता है, लेकिन यही चीज़ें जब आपका पंद्रह जीबी से ज़्यादा हो जाएगा तो आपको बोलेगा परचेज करने के लिए। जैसे कि जीमेल का स्टोरेज क्षमता होता है ना, जो आपका जीमेल होता है, जीमेल जो फ्री वाला कितना होता है आपका पंद्रह जीबी तक होता है, ठीक है। और जो अटैचमेंट फाइल भेजते हैं, अटैचमेंट जो आपका फाइल होता है ये कितना होता है, पच्चीस आपका आने की एमबी का होता है मैक्सिमम, यही होता है ना, पच्चीस एमबी से ज़्यादा होता है जल्दी नहीं जाते रहता है, समझ गए बात तो, तो ये आपका होता है। चलिए देखिए, तो ये आपका हो गया। तो उसी तरह से जब जिसको ज़्यादा स्टोरेज का जरूरत होगा तो क्या करेगा, वो परचेज करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, मतलब डाटा को क्या कर रहा है, मैनेज करके वहां पे रखा जा रहा है उस कंपनी के डाटा को। तो ये क्या हो सकता है आपका एमएस आपका एक्सेस है, ओपन ऑफिस है, ये जो है आपका, ये जो है आपका एसक्यूएल मतलब structure query language, structure query लैंग्वेज। ये आपको फुल फॉर्म भी याद रखना। एक बार एग्जाम में पूछा गया था कि एसक्यूएल का फुल फॉर्म क्या है, तो स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज। ये जो डाटा होता है ना, जो ऑर्गेनाइज डाटा होता है, उसके ऊपर ये काम करता है। समझ गया बातों को? तो ये आपका एमएस आपका एसक्यूएल सर्वर हो गया, या ओरेकल बहुत बड़ा कंपनी है जो कि डाटाबेस पे वर्क आपका करता है। समझ गया बातों को? आपका एसक्यूएल आपका डेवलपर हो गया या सीक्वल प्रो हो गया, ठीक है। तो ये सब आपका क्या है, तो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के लिए यूज करते हैं। मतलब डाटा को आपको मैनेज करके रखना है तो इन सब चीजों को आप यूज करते हैं, ठीक है। किसका किसका, तो एमएस एक्सेस का यूज करते हैं, ओपन ऑफिस ऑर्ग बेस का यूज करते हैं, एमएस एसक्यूएल का यूज करते हैं, ठीक है। टेस्ट लेंगे लेकिन सिलेबस पढ़ा देते उसके बाद हम टेस्ट लेंगे। जो छूट गया वो आपको कंटेंट टैब में मिल जाएगा, वहां पे जाकर के कर लीजिए, रिकॉर्डेड मिल जाएगा। जो आपका छूट गया ना वो रिकॉर्डेड मिल जाएगा, आप वहां से कर लीजिए। कोई डाउट रह जाएगा तो हमसे पूछ लीजिएगा डियर, ठीक है। चलिए, आपका ओरेकल बहुत बड़ा कंपनी जो डाटाबेस पे आपका काम करता है, ठीक है, एसक्यूएल। तो ये चीजें आपका डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के अंतर्गत आता है। इसमें हम अपने डाटा को क्या करते हैं, मैनेज करने का काम करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ आपका क्या है, ग्राफिक टूल है। क्या आपका ग्राफिक टूल है, ठीक है। अब देखिए ग्राफिक टूल पढ़ने से पहले हम एक बार क्या करते हैं, जो अभी पढ़े हैं उसको एक बार क्विक रिवीजन हम आप लोग को दिला देते हैं, ताकि जहां भी थोड़ा बहुत कंफ्यूजन एकदम क्लियर हो जाए फॉरवर्ड, ठीक है। चलिए हम पांच मिनट में पहले हम आपको एगो अभी चौदह स्लाइड हम लोग पढ़े तो इसको क्विक रिवीजन हम एक बार दिला देते हैं, ध्यान से सुनिए, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ हम आज यहाँ से पढ़े, ठीक है। पहला हमारा जो क्या था, सॉफ्टवेयर का मतलब क्या, इसके बिना कंप्यूटर चल सकता है? नहीं चल सकता। मतलब यूजर और हार्डवेयर के बीच में एगो इंटरफेस है ये, मतलब दोनों के बीच में रिलेशन को मतलब जोड़ रहा था। समझ गए बातों को, इसके बिना काम नहीं चला था। प्रोग्राम आप क्या क्या है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को क्या बोलते हैं, प्रोग्राम बोलते हैं। मतलब इंस्ट्रक्शन तो होना चाहिए लेकिन वो एगो सीक्वेंस में होना चाहिए, एगो सेट में होना चाहिए, रैंडम नहीं होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए ये कीवर्ड है, ठीक है, हम एमएस वर्ड खोल लिए वहां पे, आप कुछ भी ऐसे ऐसे टाइपिंग करेंगे तो कोनो सेंटेंस बनेगा नहीं ना बनेगा। तो उसी तरह से अगर कुछ भी इंस्ट्रक्शन इधर उधर जोड़ देंगे तो प्रोग्राम नहीं बनेगा, उसका एगो सेट होगा तो प्रोग्राम कहलाएगा। प्रोग्रामर क्या है, तो जो उसके बारे में विशेष जिसको जानकारी है कंप्यूटर के बारे में, जो उस सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को लिख सकता है वही क्या है, प्रोग्रामर है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे आपका क्या था, सॉफ्टवेयर। टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर बड़ा इंपॉर्टेंट था ये तीनों, सिस्टम सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन और यूटिलिटी। सिस्टम मतलब इसके बिना कंप्यूटर नहीं चल सकता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बिना कंप्यूटर चल सकता है, अपने डिजायर वर्क के लिए यूज कर रहे थे। और जो यूटिलिटी है ये क्या करता है, सिस्टम को इन्हांस करता है।
हाँ, डाउनलोड का ऑप्शन है लेकिन उसी में एप्लीकेशन में रहेगा। ये क्या करता है, सिस्टम को इनहांस कर देता है, समझ गए बातों को, मतलब उसको इफिशियंट वर्क करने में मदद कर देता है, ठीक है। आगे देखिए, आगे ऑपरेटिंग सिस्टम था, एग्जाम्पल विंडो हो गया, मैक हो गया, लाइनक्स हो गया, यूबंटू हो गया, ठीक है। उसके बाद आपका एंड्रॉयड हो गया। कुछ ड्राइवर का नाम हम आपको यहाँ बताए थे। ड्राइवर का काम क्या होता है कि जो हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर है उसको जो हम बाहरी कोई चीजों को जोड़ रहे हैं उसको समझने के लिए ड्राइवर होना जरूरी है, ठीक है। चलिए, जैसे यहाँ ऑडियो था, ग्राफिक था आपका और मदरबोर्ड ड्राइवर था। एप्लीकेशन में आपका क्या आ गया, तो जैसे कि आपका यहाँ पे देख रहे हैं फोटोशॉप आ गया, गूगल क्रोम आ गया, एमएस ऑफिस आ गया, वीएलसी मीडिया आ गया, यूसी ब्राउजर, ऐसे कई सारा आपके मोबाइल में जितना भी कुछ है जिसपे आप कोई स्पेसिफिक काम लेते हैं तो सब क्या है, एप्लीकेशन आपका सॉफ्टवेयर है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे यहाँ पे यूटिलिटी सॉफ्टवेयर था। यूटिलिटी कहने का क्या मतलब है, ये हमें कंप्यूटर को अच्छे से वर्क करने में क्या कर रहा है, मदद करता है, ठीक है। अगला देखिए, अगला आपका यहाँ सिस्टम सॉफ्टवेयर में आपका दो था, एक तो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक आपका एप्लीकेशन। सिस्टम में आपका ये सब चीजें था और आपका एप्लीकेशन में ये सब चीजें था, ठीक है। अगला देखिए, अगला आपका सॉफ्टवेयर जिसके बिना कंप्यूटर नहीं चल सकता है, और ऑपरेटिंग सिस्टम एक तरह का क्या है, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है। और जैसे कि इससे हम क्या करते हैं, रन कराते हैं प्रोग्राम, ठीक है। अगला इसका एग्जाम्पल क्या है, तो एंड्रॉयड हो गया, आईओएस हो गया, लाइनक्स हो गया और आपका माइक्रोसॉफ्ट विंडो हो गया। जो यहाँ हम एक के साथ एग्जाम्पल लिख दिए, एक नजर मारिएगा आपका काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे आपका क्या है, कह रहा है कि एक ऐसा कंप्यूटर सिस्टम, एक ऐसा कंप्यूटर सिस्टम मतलब होता है जो इसका काम क्या होता है, यूटिलिटी जो है इसका काम क्या होता है, जैसे कि कॉन्फ़िगर करना, मतलब उसी के चीजों को देख लेना किधर क्या कहाँ है, ऑप्टिमाइज करना मतलब चीजों को इन्हांस करने में मदद करना। ऑप्टिमाइज का मतलब है क्या होता है, जो इधर उधर का चीजों था उसको छोड़ करके एगो बेहतर रास्ता को ढूंढना, ठीक है। जैसे कि कोई कंपनी कुछ भी बना रहा है तो उसका अगर वर्क में इफिशियंसी नहीं मिल रहा है तो उस चीजों को जो उसके पास इन्वेंट्री है या जो रॉ मटेरियल है उसको ऑप्टिमाइज करके जब यूज करेगा तब उसको क्या होने लगेगा कि उसको प्रॉफिट मिलना शुरू हो जाएगा, मतलब एगो उचित दिशा में जाना, समझ गए बातों को। और इसका एग्जाम्पल क्या था, तो डिस्क डिफ्रेगमेंटर था, एंटीवायरस था आपका, ठीक है। तो ये सब चीजें आपका था। अगला आपका यूटिलिटी में क्या बोले याद रखने के लिए, तो एक आपका एंटीवायरस, ठीक है, डिस्क मैनेजमेंट आपका हो गया, बैकअप यूटिलिटी हो गया, हालांकि एक बार सबको देख लेना लेकिन ये चीजें याद रखना, ठीक है। अगला देखिए।
अगला आपका एप्लीकेशन, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बिना कंप्यूटर चल सकता है, ये हमारा डिजायर है। जैसे कि हम अपने मोबाइल में फेसबुक रखे हैं, व्हाट्सएप रखे हैं, ठीक है, यूट्यूब रखे हैं, क्रोम रखे हैं, बीएलसी मीडिया रखे हैं, ये सब तरह तरह का विभिन्न प्रकार का चीज़ें हम लोग रखे हुए हैं, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में ये सब कुछ आपका आ जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट वेब आपका आ जाएगा, ठीक है, वीडियो एडिटिंग आ जाएगा, रिकॉर्डिंग करने वाला आ जाएगा, वीडियो प्लेयर आ जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस आ जाएगा, ठीक है, गूगल डॉक आ जाएगा, ये फोटोशॉप हो गया या कोई भी डिजाइनर चीजें हैं, ठीक है, वो सब हो जाएगा। अभी रुक जाइए दो मिनट, हम आप सभी लोगों से बात करेंगे, रुक जाइए। वर्ड प्रोसेसिंग में हम क्या कर सकते हैं, कोई भी चीज एडिट कर सकते हैं, क्वेश्चन टाइप कर सकते हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट का काम होगा वो सब हम कर सकते हैं इसमें, ठीक है। चलिए ये सब यहाँ पे एग्जाम्पल है, एक बार आपको ध्यान रख लेना। हालांकि एम एस वर्ड जो है ये हमें पढ़ना है, पूरे सिलेबस में लिखा हुआ है, इसके बारे में डिटेल, बाकी इन सब चीज़ों को एक झलक आप देख करके थोड़ा सा एग्जाम्पल याद रखें। स्प्रेडशीट, इसमें हम क्या कर सकते हैं कि कोई भी फार्मूला लिखना है, कोई मैथमेटिकल काम है, कोई रिजल्ट तैयार करना है, तो इन सब चीज़ों से जो रिलेटेड काम है वो कहाँ करेंगे, यहीं पे करेंगे, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला आपका क्या था, प्रेजेंटेशन। तो ये हमें एम एस पावर पॉइंट तो पूरा पढ़ना ही है सिलेबस में, लेकिन इसके साथ जो है इन सब चीज़ों को एक बार हमें क्या करना है कि एक झलक देख लेना है, ठीक है। अगला आपका क्या था, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, जो आपकी आपका एसक्यूएल है, क्या आपका यानी कि डीबीएमएस का ही पार्ट है। स्ट्रक्चर आपका क्यूरी लैंग्वेज होता है, ठीक है, और ये आपका एमएस एक्सेस भी है और आपका ओपन ऑफिस भी है। ओरेकल एक बहुत बड़ा कंपनी है जो कि डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पर आपका काम करता है, ठीक है। तो ये सब चीजें आपका हो गया। अब इससे आगे हम क्लास जो है कल करेंगे, ठीक है, अभी टाइम हो गया। अब पूछिए आप लोग को क्या क्या मतलब डाउट है, पूछिए। अब पूछिए, हम दो तीन मिनट टाइम देते हैं आपको, पूछिए। सर क्लास यूट्यूब पर ही चलेगा? नहीं, एप्लीकेशन पे चल रहा है, कुछ टाइम आपका बेसिक जो यूट्यूब पे चल रहा है, उसके बाद क्वेश्चन आएगा, कंप्लीट कोर्स करना है तो आप एप्लीकेशन से जुड़ जाइए, मैं आपको दिखा देता हूँ एप्लीकेशन, रुक जाइए, जो हमारा एप्लीकेशन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए आपको इससे जुड़ जाना है, मैं दिखा देता हूँ। ये सब एक्चुअली स्लाइड तैयार हो गया है पूरा, ठीक है, एक्चुअली इसमें लगा हुआ नहीं है, ठीक है, ऐसे आप समझ लीजिए। platform by navin kumar singh आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है, वहां पे आपको beltron से संबंधित बैच मिल जाएगा, उसे आपको ज्वाइन हो जाना है, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट एमएस ऑफिस का तो पढ़ाएंगे, हाँ एमएस ऑफिस पढ़ाएंगे, पूरा प्रैक्टिकली तरीके से पढ़ाएंगे, आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है, बस क्लास में जुड़े रहना है। और पूछिए क्या पूछना है, एप्लीकेशन पर कब से टॉपिक भी पढ़ाइएगा, ये सब टॉपिक पढ़ा रहा है, लेकिन अभी दोनों जगह ये सब टॉपिक है आपका, लेकिन अभी दोनों जगह हो रहा है। कुछ ही टाइम में आपका एप्लीकेशन पे ही सिर्फ ये चलेगा, जो आपका टॉपिक होगा यूट्यूब पे सिर्फ आपका क्वेश्चन चलेगा, ठीक है। हम लोग टेस्ट कैसे देंगे आप लोग को? टेस्ट के लिए हम जैसे कि यहाँ ऑफलाइन में जो टेस्ट होगा ना, वही टेस्ट हम आपको डाल देंगे, आपको टेस्ट देख लेना, फिर हम उसका डिस्कशन करा देंगे। यूट्यूब पे कैसे जुड़े यूट्यूब पे कैसे जुड़े, ये तो आप मतलब कैसा सवाल पूछ रहे हैं, यूट्यूब पे कैसे जुड़े। चैप्टर आठ चल रहा है सर, तीन गो आपका बेसिक चैप्टर है, ठीक है। तो उसमें आज हम जो चलाए हैं एप्लीकेशन और सिस्टम सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन पर कब से टॉपिक बता तो दिए, एप्लीकेशन पे ये सब एप्लीकेशन पे भी चल रहा है, ये टॉपिक भी है, लेकिन ऑफिस आपका पूरा का पूरा एप्लीकेशन पे ही चलेगा, जो आपका एमएस ऑफिस है ये, ठीक है। क्या पूछ रहे हैं तो दूसरे को? हाँ, बार बार कमेंट करने से जरूर डिस्टर्ब होता है, इसलिए हम बोलते हैं कि लास्ट में, अभी हमारा क्लास खत्म हो गया तब हम कमेंट ले रहे हैं, बार बार हम बीच बीच में कमेंट नहीं लेंगे आपका, ठीक है। खाली साउंड क्लियर रहेगा, आप क्लास करते रहिएगा, जो भी कंप्लेन है वो सब आप लास्ट में करिएगा। नहीं, ऑफिस आपको एप्लीकेशन पे ही होगा, ऑफिस यूट्यूब पे नहीं होगा, उसका हम क्वेश्चन करा देंगे। ऑफिस आपका पूरा प्रैक्टिकल एप्लीकेशन पे ही होगा। बस आपको जाना है वहाँ पे प्रोसेस कर लीजिएगा, आपको परचेज हो जाएगा। बस एकदम ये देखिए पहले कितना था तो 499 था, अब इसको खत्म कर दिया गया है, 299 बस आपका रह गया, समझ गए बातों को, तो इसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आप जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाएगा, और सभी के सभी आपका स्टडी मटेरियल भी वहीं मिलेगा रिवीजन के लिए। हाँ, टाइपिंग पर एक सेपरेट वीडियो बना देंगे, टेंशन मत लीजिए। पे जुड़ना है तो एप्लीकेशन पे जुड़िए ना, यूट्यूब पे पे क्यों करना है आपको, यूट्यूब पे फ्री है, एप्लीकेशन पे पीडीएफ डाल देते हैं। चलिए एप्लीकेशन, हाँ एप्लीकेशन ज़्यादा बेहतर है, ठीक है, एप्लीकेशन से पढ़िए, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। हाँ ठीक है, आप लोग चल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, हम देख लेते थे। हाँ, चलिए बहुत कुछ इसमें मतलब करना पड़ता है, ठीक है, तो एडजस्टमेंट थोड़ा सा कर लीजिए। चलिए ठीक है, आज के लिए इतना ही रखें। संडे को क्लास नहीं, संडे को नहीं होता है क्लास। सर मेरे ऐप पर क्लास नहीं दी, आप परचेज सेक्शन में जाइए, आपको दिखा देगा। परचेज सेक्शन में जाइए, क्लास दिखा देगा आपको। सर वेरी निश क्लास है, वेरी निश क्लास है, हाँ वेरी नाइस क्लास है, ठीक है, ओके। सर हिंदी टाइपिंग में लोहा या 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 चलिए सर फी कितना है? फी बस दो सौ निन्यानवे, देखिए टू नाइन्टी नाइन है। पूरा कोर्स हम आपको एकदम बेहतर तरीके से करा देंगे, इसीलिए इतना कम जेन्युइन फीस रखें कि आप सब लोग जुड़ सके बस। हाँ, अभी एमएस ऑफिस एप्लीकेशन पे स्टार्ट होगा, अभी हुआ नहीं, अभी होगा, ठीक है। कीबोर्ड कौन सा लेना, हम एगो आपके टाइपिंग और कीबोर्ड पर भी हम एक आपका क्लास बना अथी बना देंगे, वीडियो बना देंगे, ठीक है। सर जी क्लास कौन से दिन होता है? Monday to Friday, Monday to Friday, ठीक है। आज के लिए रखे इतना ही, ठीक है। मेरा बताइए क्या है आपका, बोलिएगा तब ना बताएंगे रोहित, बताइए, पूछिए क्या है आप। बहुत अच्छा, ठीक है, ओके, थैंक यू।
क्लास नहीं चल, आपके ऐप पे क्लास चलेगा, आप एक बार उसको क्या करिए ना कि दोबारा से क्या करिए कि रिफ्रेश कर लीजिए, ठीक है, या अपडेट कर लीजिए। एप्लीकेशन का कमेंट नहीं दिखता है, एप्लीकेशन का कमेंट जो आप करिएगा हमको दिखेगा, आपको पूरा नहीं दिखेगा, हमको दिखता है, हमको दिखता है संदीप जी, हमको दिखता है। ओके, आपको भी, आपको भी सेम टू यू नीतीश। चलिए सर क्लास कब से स्टार्ट है? आठ बजे सुबह से होता है। आपको प्लेलिस्ट यूट्यूब पे बना हुआ है, वहां से जाकर के आप देखिए, प्लेलिस्ट बना दिए हैं आप, आज दसवां वीडियो गया है, ठीक है, दसवां वीडियो गया है, आपको भी, आपको भी। चलिए मेरे ऐप पर क्लास, आप एक ही कमेंट कर रहे हैं, आप अपडेट करिए ना अपने ऐप को, अपडेट करिए। अरे मेरे भाई, एप्लीकेशन वाला पीडीएफ डाउनलोड शेयर कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं, कर सकते हैं, लेकिन अपने ही पढ़ना है, सब दोस्त को नहीं देना है। चलिए आगे देखिए सर मेरा क्लास, हाँ ठीक है सर, कोई को, हाँ कोर्स ले लीजिए एप्लीकेशन पे जा करके, ठीक है राजू कोर्स ले लीजिए आप एप्लीकेशन पे जाकर। चलिए अब आज के लिए इतना ही रखें, चलिए फिर बात करेंगे। सोलह लोग अभी चैट कर रहे हैं, क्या पूछना सर? एम एस ऑफिस आने की, एम एस एक्सेल की क्लास कब से होगा? अभी ये पहले बेसिक पढ़ा देते, हम कंप्यूटर से अवेयर आपको करा देते। अब जब तक बेसिक नहीं पढ़े रहिएगा तो एम एस ऑफिस में आपको मजा नहीं आएगा, इसीलिए हम क्या किए बेसिक के बाद रखे एम एस ऑफिस को, समझ गए बातों को। चलिए यहाँ जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, हम एगो वीडियो आपको जनरेशन ऑफ कंप्यूटर पे देंगे, दो तीन दिन में दे देंगे और उसमें सब कुछ क्लियर कट कर देंगे, ठीक है रोशन, जनरेशन पे दे देंगे, ठीक है। पीडीएफ और वीडियो अपलोड कीजिए सर, पुराना पुराना अपलोड है उसमें, आप जाकर के देखिए कंटेंट में अपलोड है। एम एस एक्सेल की क्लास कब से चलेगा? एम एस एक्सेल बेसिक खत्म हो जाने के बाद तीन चार पाँच दिन में बेसिक खत्म हो जाएगा, उसके बाद होगा। सर आ गए आप लोग का, अरे बुला लीजिए सर को, बुला लीजिए, हमारा क्लास हो गया, बुला लीजिए सर। टाइपिंग का है, अच्छा अच्छा ओ ठीक, चलिए ठीक है ठीक है ठीक है सर, अब ठीक है, okay okay okay, thank you. आज के लिए इतना ही रखे। चैट में लोग जुड़ गए, पूछना सर कुछ बोले, किस पे कुछ बोले? एम एस एक्सेल पे, हाँ वो होगा होगा, कराएंगे कराएंगे, टेंशन नहीं लेना आपको, पूरा प्रैक्टिकल पर कराएंगे। चलिए बंद कर दीजिए, अब हो गया। चलिए अब जो बच गया कल पूछ लीजिएगा, ठीक है, अब जो बच गया कल पूछ लीजिएगा, ठीक है। कीबोर्ड कौन सा लेना है, कल, कल का वीडियो देखिए, उसमें सब कुछ समझाया, कौन सा कीबोर्ड लेना है, कौन सा आपका टाइपिंग फॉन्ट होगा। Navin sir के साथ एगो वीडियो डाले हैं कल, उसको देख लीजिए आप, पूरा क्लियर हो जाएगा। सर एप्लीकेशन पर आठ ही वीडियो है, हाँ आठ वीडियो है एप्लीकेशन पे, उसको देखिए, उससे उतना ही अभी तक चला है, उतना ही चला है, ठीक है। ये नौवां आज का हो गया, ठीक है। कैसे प्रिंट, प्रिंट लेने की जरूरत नहीं है पीडीएफ का, पीडीएफ का प्रिंट नहीं लेना है, उसी से रिवीजन करिए या फिर आप नोट बना लीजिए, समझ गए बातों को, या उसी से रिवीजन करिएगा। यहाँ पे सेट करिए क्वेश्चन को, खाली पीडीएफ मत निकालिए। जैसे हिंदी में ट्यूटोरियल लिखें तो कितने वर्ड, चलिए चलिए ठीक है, आप करिए, हो गया, ओके करिए, okay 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 bye. आज के लिए इतना ही रखिए, फिर कल पूछ लीजिएगा, बहुत हो गया। चलिए थैंक यू.